हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल career tech Funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में एक नई वैकेंसी अपडेट निकल कर आ रही है। हाई कोर्ट इलाहाबाद की तरफ से डिफरेंट कैटेगरीज में वैकेंसी रिलीज़ की गई हैं, जिसमें स्टेनोग्राफर की है, ऑफिस असिस्टेंट की है और भी बहुत सारी पोस्टें हैं। तो यहाँ पर ड्राइवर पोस्ट की हम इस वैकेंसी इस अपडेट में बात करेंगे। कैटेगरी सी कैडर ग्रेड फोर की ये पोस्ट रहने वाली है। इसके लिए हम डिटेल में जानेंगे इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ कितनी है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस कितने आएंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, सारा कुछ हम डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हर एक लेटेस्ट जॉब अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहे। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम जानेंगे कि ये फॉर्म आपके कब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो फॉर्म आपके स्टार्ट हो चुके हैं चार अक्टूबर से। लास्ट डेट फॉर्म की चौबीस अक्टूबर रहेगी और फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट आपकी पच्चीस अक्टूबर रखी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए है और सात सौ पचास रुपये जो यूपी के ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं उनको, उनके लिए है और छः सौ पचास रुपये एससी एसटी कैंडिडेट जो यूपी के मूल निवासी हैं उनके लिए रखा गया है। अदर स्टेट के अगर कैंडिडेट अप्लाई करना चाह रहे हैं इस फॉर्म के लिए तो आपको जनरल फ़ीस आठ सौ पचास रुपये पे करनी होगी। नेक्स्ट यहाँ पर है, अगर आपके फॉर्म में फाइनल सबमिशन के बाद भी कोई गलती रह जाती है, आपके फॉर्म में किसी प्रकार का गड़बड़ हो गई है, तो करेक्शन के लिए पोर्टल खोला जाएगा 26 अक्टूबर और 27 अक्टूबर, ये दो दिन आपके पोर्टल ओपन रहेंगे करेक्शन के लिए। ठीक है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पर दो स्टेजेस में एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। फर्स्ट स्टेज में आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा ओ एम आर बेस्ड, जिसमें आपके मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे और स्टेज टू में आपको शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को टेक्निकल ड्राइविंग टेस्ट कराया जाएगा। ठीक है, जो भी फर्स्ट स्टेज में शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे उनको सेकंड स्टेज में ड्राइविंग टेस्ट करना होगा। ठीक है, तो ये दो स्टेजेस में आपके सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट कराया जाएगा। एप्लीकेशन आपका ऑनलाइन मोड में फिलअप होगा। नंबर ऑफ़ पोस्ट और वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर पोस्ट है ड्राइवर की, ग्रेड फोर कैटेगरी सी की ये पोस्ट रहेगी। नंबर ऑफ़ वैकेंसी की बात करें यहाँ पर तो टोटल तीस वैकेंसी यहाँ अवेलेबल है। पे स्केल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बावन सौ से बीस हज़ार पाँच दो सौ रुपये और प्लस ग्रेड पे उन्नीस सौ रुपये आपको यहाँ पर मिलने वाला है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए मांगी गई है। आपके पास पास जो है हाई स्कूल होना चाहिए, और ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तीन साल पुराना होना चाहिए, ठीक है। यानी आपके पास ड्राइविंग का एक्सपीरियंस तीन साल पहले से होना चाहिए और यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस लेटेस्ट नहीं चलेगा, तीन साल पुराना आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, वही कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और, और यहाँ पर नॉलेज और एक्सपीरियंस की बात की गई है। Have knowledge of traffic regulation prescribed in the motor vehicle act 1988, यानी आपके पास जो ट्रैफिक रेगुलेशन है उसका नॉलेज होना चाहिए मोटर व्हीकल एक्ट 1988 के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर have ability to read and write Hindi in Devanagari script and English language, यानी आपके पास हिंदी और इंग्लिश में लिखने का हैबिट होना चाहिए, मतलब नॉलेज आपको होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश की। प्रोसेस स्ट्रॉन्ग फिजिक, ठीक है, आपके पास आपकी पर्सनालिटी अच्छी होनी चाहिए, यानी आपकी फिटनेस अच्छी होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर आ, बात करेंगे हम इसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको बता दी गई है। इसके लिए आपके पास टेंथ होना चाहिए प्लस ड्राइविंग लाइसेंस तीन साल पुराना होना चाहिए। एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम यहाँ पर 40 साल एज लिमिट होना चाहिए। पाँच साल S C S T candidate को छूट मिल जाएगा और तीन साल का छूट आपको ओ बी सी कैंडिडेट्स को मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर का। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपके फर्स्ट स्टेज में रिटन टेस्ट होना है। रिटन एग्ज़ाम में आपके टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा यानी डेढ़ घंटे का, जिसमें आपके हिंदी से क्वेश्चंस रहेंगे, पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश से रहेंगे, पच्चीस जनरल स्टडीज़ से रहेंगे और पच्चीस क्वेश्चन मैथ से रहेंगे। टोटल हंड्रेड मार्क्स का ये एग्ज़ाम रहेगा, यानी एक क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा। निगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर किसी भी तरह की कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी इस रिटन टेस्ट में। फर्स्ट स्टेज क्वालिफाई होने के बाद जो भी स्टूडेंट शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, सेकेंड स्टेज में उनसे टेक्निकल ड्राइविंग टेस्ट कराया जाएगा, उसके बिहाफ पे आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस रहेगा आपके सिलेक्शन के लिए। और Hindi, English, general studies, mathematics, ये चार सब्जेक्ट में आपसे क्वेश्चंस यहाँ पर टोटल सौ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।